नमस्कार, मैं हूँ परवीन शेख और आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। इस स्टोरी में विस्तार से चर्चा किसानों के आंदोलन की, जिस पर मोदी सरकार ने बड़ा फैसला किया है। इधर किसानों ने भी सरकार के सामने एक और चुनौती पेश कर दी है। तो वहीं अमित शाह ने Punjab के सीएम भगवंत मान की पोल खोल के बड़े एक्शन का ऐलान कर दिया है। किसान आंदोलन पर गृह मंत्रालय का चौंकाने वाला खुलासा, अमित शाह के एक्शन से क्यों कांप गए भगवंत मान? आंदोलन जीवियों की साजिश, विपक्ष की रणनीति, किसानों को लेकर मोदी की मंत्रियों की बड़ी बैठक। Punjab हरियाणा border फिलहाल जंग का मैदान बन चुका है, जहां ये किसान जमकर बवाल काट रहे हैं। जो तस्वीरें border से सामने आ रही हैं वो काफी डराने वाली हैं और ये किसान कम दंगाई ज्यादा नजर आ रहे हैं। बड़े-बड़े ट्रैक्टर के साथ ये आंदोलनजीवी जमकर तलवारें भी भांज रहे हैं। इस आंदोलन को लेकर गृह मंत्रालय ने भी अपनी चिंता जाहिर की है, जिसके बाद अमित शाह भी एक्शन में आ चुके हैं। शाह के गुस्से में आते ही सीएम भगवंत मान भी कांप गए हैं। गृह मंत्रालय की चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आने के बाद Punjab सरकार मोदी सरकार से भिड़ चुकी है। Punjab सरकार ने गृह मंत्रालय की रिपोर्ट को फर्जी करार दिया, जबकि border से जो वीडियो सामने आ रहे हैं वो Punjab सरकार की साजिश का खुलासा कर रहे हैं। 22 फरवरी को भी कथित किसानों का एक वीडियो सामने आया है, जहां किसानों के बीच पैसों के लेन देन को लेकर बहस हो रही है। स्टोरी में आगे बढ़ने से पहले और गृह मंत्रालय ने किसान आंदोलन को लेकर क्या कहा है ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले किसानों का वो वीडियो देखते हैं जिसमें पैसों को लेकर यहाँ पर जो किसान हैं वो आपस में भिड़ते नजर आ रहे हैं। तो इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि किसानों को जबरन विरोध प्रदर्शन करने के लिए कहा जा रहा है। कहा यह भी जा रहा है कि तू सिर्फ विरोध कर, जिसके लिए तुझे पैसे मिलेंगे। इस वीडियो को एक मोदी समर्थक जितेंद्र प्रताप सिंह ने सोशल मीडिया एक्स पर साझा किया है। वीडियो वायरल हो गया है। उन्होंने वीडियो को साझा करते हुए एक्स पर एक पोस्ट भी लिखी है। उन्होंने लिखा है, ये वीडियो इन दलालों की पोल खोल रहा है।
एक महीने तक बॉर्डर पर बैठने के रेट पर बहस हो रही है। सामने वाला व्यक्ति चालीस हजार रुपए बोल रहा है, लेकिन जो दलाल पैसे दे रहा है वो कह रहा है कि यार एक महीने का पैंतीस हजार ठीक है, तेरी खेती बाड़ी तो वहां मजदूर कर ही रहे हैं, तेरे को बस यहाँ बैठता है और खाना मिलेगा, दारू मिलेगी, तो पैंतीस हजार ले ले। ये इनकी असली सच्चाई है। इसे ज्यादा से ज्यादा रिपोस्ट करें ताकि देश को पता चले कि ये कितने नीच लोग हैं। इनका मकसद किसान नहीं बल्कि मोदी की लोकप्रियता कम करना है और ये उसे बता भी चुके हैं। वैसे capital TV इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता है और ना ही हम बता रहे हैं कि ये वीडियो बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ जो खबरें आ रही हैं वो बता रही हैं कि कुछ लोगों ने कहा कि ये वीडियो पुराना है, लेकिन गृह मंत्रालय ने जरूर अपनी रिपोर्ट में इस आंदोलन को लेकर कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि इस आंदोलन को इसलिए खड़ा किया जा रहा है कि मोदी को सत्ता से उखाड़ फेंकना है। ये मोदी सरकार को कमजोर करने के लिए विपक्ष की रणनीति है, जो कथित किसानों की आड़ में इसे अंजाम दे रहा है। इधर किसान संगठनों ने भी बड़ा ऐलान किया है। भारतीय किसान यूनियन के नेता बलबीर सिंह राजेवाल ने कहा, हरियाणा पुलिस ने Punjab में घुसकर हम पर फायरिंग की है और हमारे ट्रैक्टर भी तोड़ दिए हैं। जी हाँ, यह आरोप जो है किसान सर, अ, किसान संगठनों की तरफ से पर हरियाणा सरकार पर लगाए गए हैं और हरियाणा के सीएम और हरियाणा के खिलाफ आईपीसी की धारा 302 के तहत मामला दर्ज करने की यहां पर मांग की गई है। और क्या कुछ कहा है किसान नेता ने, देखते हैं इस वीडियो में।
है कि सरकार हरियाणा की पुलिस में पुलिस ने Punjab के एरिया में आके गोली चलाई, वहां हमारे ट्रैक्टर तोड़े। इसके लिए हमने डिमांड किया कि 302 का पर्चा दर्ज हो और जो पुलिसकर्मी है उसके अलावा होम मिनिस्टर, हरियाणा के होम मिनिस्टर के ऊपर, उसके चीफ मिनिस्टर के ऊपर ये 302 का पर्चा दर्ज होना चाहिए, ये हमने तय किया है। और इसके अलावा इसकी जुडिशियल इंक्वायरी करवाई जाए, ये हमारी डिमांड है। हाँ, कंपनसेशन एक करोड़ रुपए का कंपनसेशन वो भी हमने डिमांड किया है। इसके अलावा एक ये तय किया है कि 14 मार्च को हम सारे देश की एक बड़ी महापंचायत रामलीला मैदान दिल्ली में करेंगे 14 मार्च को। तो उसका फैसला किया, सारे देश देश से किसान वहां दिल्ली पहुंचेंगे और 14 मार्च की रैली में शामिल होंगे।
तो किसान एमएसपी सहित कई मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। किसानों ने दिल्ली कूच के ऐलान के दो दिन को यहां पर टालने का भी फैसला किया है। दरअसल बुधवार को प्रदर्शनकारी किसानों और पुलिस के बीच खनौरी बॉर्डर पर झड़प हो गई थी, जिसमें एक युवा किसान की जान चली गई और इसके बाद किसान नेता जगजीत डंडेलवाल और सरवण पंधेर ने दो दिन के लिए दिल्ली कूच के फैसले को टाल दिया। दो दिन किसान आगे की रणनीति बनाएंगे और फिर 23 फरवरी को इस पर कोई फैसला करेंगे। वहीं खनौरी बॉर्डर पर हुई झड़प के विरोध में 23 फरवरी को भारतीय किसान यूनियन यानी चढ़ूनी के संगठन ने हरियाणा में दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक रोड जाम करने का ऐलान कर दिया है। यानी 23 फरवरी को भी आम लोगों को भारी ट्रैफिक से जूझना पड़ेगा।
अब तक किसान नेताओं और केंद्र सरकार के बीच चार बार की वार्ता हो चुकी है, लेकिन उसमें किसानों की मांगों को लेकर सहमति नहीं बन पाई है। अब एक बार फिर किसान नेताओं को केंद्र सरकार की तरफ से पांचवें दौर की वार्ता के लिए आमंत्रित किया गया है। इससे पहले दिल्ली में मंत्रियों की संयुक्त मीटिंग हुई, जिसमें किसानों की मांगों का रिव्यू भी किया जाएगा। ये बैठक जल्द होने वाली है और इस मीटिंग में खुद गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद रहेंगे। ऐसा माना जा रहा है कि किसान नेताओं और सरकार के बीच आज होने वाली बातचीत में किसानों की मांग पर सहमति बन सकती है। इससे पहले किसानों और सरकार के बीच हुई वार्ता में पांच फसलों पर एमएसपी देने का प्रस्ताव लाया गया था, जिससे यहाँ पर उससे भी किसानों ने इनकार कर दिया। किसानों के विरोध प्रदर्शन पर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी बयान दिया है। तो क्या कहा है अनुराग ठाकुर ने, पहले वो देख लेते हैं।
पहले चार चरणों में भी मोदी सरकार के वरिष्ठ मंत्री उनसे चंडीगढ़ में जाकर मिले, कई घंटों तक बातचीत हुई, सकारात्मक तरीके से बातचीत हुई और आगे भी हमने कहा कि जब भी जरूरत होगी हम तब चर्चा के लिए तैयार हैं। हिंसा ना हो, आगजनी ना हो, किसी की संपत्ति और जान का नुकसान ना हो, ये हम सबको प्रयास करने चाहिए। जहां तक आपने पूछा, हमने पिछले कल भी गन्ने की कीमतें तीन सौ पंद्रह रुपए से बढ़ाकर तीन सौ चालीस रुपए प्रति क्विंटल खरीद की है और ये लगभग आठ प्रतिशत ज्यादा बढ़ी पिछले साल से, एक सौ सात परसेंट इसकी रिटर्न है। और यही नहीं, हम सुनिश्चित कर रहे हैं कि किसानों की आय को दुगना करें, उस दिशा में हमने हर कदम उठाया।
किसान आंदोलन को लेकर दिल्ली से सटी सीमाओं पर बड़ी संख्या में Punjab के किसानों के जमा होने को लेकर गृह मंत्रालय और Punjab सरकार के बीच भी भिड़ंत तेज हो गई है, बयानबाजी हो रही है। इधर Punjab सरकार ने राज्य में कानून की स्थिति बिगड़ने पर गृह मंत्रालय के दावे को नकारते हुए कहा कि राज्य में किसान आंदोलन से बने हालातों के साथ कारगर ढंग से निपटा जा रहा है। Punjab के मुख्य सचिव अनुराग वर्मा ने केंद्रीय गृह सचिव को लिखे पत्र में कहा है कि ये कहना बिल्कुल गलत है कि Punjab सरकार की इजाजत से ही शंभू और ढाबी गुजरा बॉर्डर पर लोग इकट्ठा हुए हैं। हरियाणा सरकार के कारण लगा है जाम। Punjab सरकार ने बिगड़ती कानून व्यवस्था से झाड़ा पल्ला। अमित शाह ने भी Punjab सरकार की निकाली हेकड़ी। क्या है गृह मंत्रालय का कहना? Punjab के मुख्य सचिव अनुराग वर्मा ने कहा है कि अपने संघर्ष के लिए दिल्ली कूच करने वाले किसानों पर हरियाणा पुलिस ने बल प्रयोग कर आगे नहीं निकलने दिया। किसानों को रोकने की वजह से ही Punjab और हरियाणा बॉर्डर पर लोग इकट्ठा हो गए हैं। हरियाणा पुलिस की तरफ से आंसू गैस के गोले, रबर की गोलियां और यहां पर जो बल प्रयोग है वो किया जा रहा है, जिससे 160 लोग घायल होने की यहां पर जानकारी है। बावजूद इसके Punjab सरकार संवेदनशील तरीके से कानून व्यवस्था को बनाए रखे हुए है। अनुराग वर्मा ने बताया कि स्थिति को शांत और काबू में रखने के लिए डीआईजी रैंक के आईपीएस और पीपीएस अधिकारियों समेत 2000 पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया है और लगातार समीक्षा की जा रही है। गृह मंत्रालय ने Punjab सरकार से कहा है कि पिछले कुछ दिनों से राज्य में कानून व्यवस्था की बिगड़ती स्थिति चिंता का विषय है।
मंत्रालय ने कहा था कि ऐसा लगता है कि विरोध की आड़ में उपद्रवियों और कानून तोड़ने वालों को पथराव करने, भीड़ जुटाने और पड़ोसी राज्यों में अशांति और अव्यवस्था फैलाने के स्पष्ट इरादे से सीमा पर भारी मशीनरी ले जाने की खुली छूट दे दी गई है। गृह मंत्रालय की आंतरिक रिपोर्ट्स के मुताबिक करीब 1200 ट्रैक्टर टोलियां, 300 कारें, 10 मिनी बसें और छोटे वाहनों के साथ राजपुरा अंबाला रोड पर लगभग 14,000 लोगों को इकट्ठा होने की यहाँ पर इजाजत दी गई थी। और इसी तरह राज्य सरकार के ढाबी गुजरान बॉर्डर पर लगभग 500 ट्रैक्टर टोलियों के साथ करीब साढ़े चार हजार लोगों की विशाल सभा की भी यहाँ पर अनुमति दी गई, जिसे गृह मंत्रालय ने इस पर नाराजगी जताई और इस पर ही पंजाब सरकार अब पूरी तरह से फंस गई है। वहीं सीएम भगवंत मान को भी अमित शाह ने चमका दिया है, यानी अच्छे से उनकी भी क्लास लगा दी है। शाह की तरफ से साफ कर दिया गया है कि अगर पंजाब सरकार की इस आंदोलन में मिली भगत के सबूत हाथ लगे, वैसे ही भगवंत मान को नतीजे भुगतने हो गए। इधर पंजाब की मान सरकार बार-बार यह कह रही है कि किसान आंदोलन में या किसानों को भड़काने में उसकी कोई भूमिका नहीं है, लेकिन शाह ने भी भगवंत मान को यहाँ पर नकेल कस दी है और साफ कह दिया है कि अगर मान सरकार ने यहाँ पर एक्शन नहीं लिया तो उसे भी अंजाम भुगतना होगा। यानी अब विपक्ष अपने ही जाल में फंसता दिख रहा है। विपक्ष की ये रणनीति थी कि वो किसानों के आंदोलन के बहाने अपने मंसूबों में कामयाब हो जाएगा, लेकिन शाह की मुस्तैदी से पंजाब सरकार और विपक्ष की रणनीति पूरी तरह से फेल हो गई है। यानी अब यहाँ पर अमित शाह जो है वो मैदान में पूरी तरह से उतर चुके हैं और उन्होंने साफ कर दिया है कि जो रिपोर्ट सामने आ रही है, अगर उस रिपोर्ट में भगवंत मान की मिलीभगत का कोई भी यहाँ पर एक सबूत हाथ लगता है तो इसके लिए यहाँ पर उनको अंजाम भुगतना होगा। यानी गृह मंत्रालय की जो रिपोर्ट सामने आ रही है उससे पंजाब सरकार में हड़कंप मच गया है और भगवंत मान भी यहाँ पर निशाने पर आ चुके हैं। तो ये थी हमारी स्पेशल स्टोरी। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।